नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं योगेश। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे U N H R C के बारे में और उसके बाद हम जानेंगे कि जो Russia है उसकी जांच की जो बात की जा रही है U N H R C में वो किस प्रोसीजर के तहत की जा रही है और पहली बार ऐसा क्यों हो रहा है। अब अगर बात करें ह्यूमन राइट काउंसिल की, देखिए ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है और ये यूनाइटेड नेशन सिस्टम के अंदर ही आती है और इसका काम है दुनिया भर में ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करना और प्रोटेक्ट करना। अगर बात करें इसकी फॉर्मेशन की तो देखिए दो हज़ार छह में इसकी फॉर्मेशन हुई है और इसने रिप्लेस किया था एक फॉर्मर कमीशन को जिसका नाम था United Nation Commission on Human Right. हुआ क्या था कि जो United Nation Commission on Human Right है ये अच्छे से काम नहीं कर रहा था, तो इस कमीशन को एंड कर कर इस काउंसिल का गठन किया गया था। देखिए बात करें ह्यूमन राइट काउंसिल के सेक्रेटरिएट की तो जो Office of High Commissioner of Human Right है वो सर्व करता है as a secretariat of Human Right Council. जो Office of High Commissioner of Human Rights है उसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो अल्टीमेटली अगर क्वेश्चन आता है कि ह्यूमन राइट काउंसिल का सेक्रेटरिएट कहाँ है तो आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड अगर ऑप्शन में दिया है तो आप उसको टिक कर सकते हैं। बात करें इसके मेंबर्स की तो यहाँ पर टोटल सैंतालीस मेंबर हैं और जिनको यू एन जी ए इलेक्ट करते हैं और ये जो मेंबर है वो जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन के बेस पर चुने जाते हैं। अगर बात करें इसकी सीट के डिस्ट्रीब्यूशन की तो देखिए जो अफ्रीकन कंट्रीज है उनके पास थर्टीन सीट है, जो एशिया पैसिफिक की कंट्री है वहां पर थर्टीन सीट है, यहीं पर जो चाइना और इंडिया है दोनों आते हैं। उसके साथ ही जो लैटिन अमेरिका और कैरेबियन स्टेट है वहां पर आठ सीट है, वेस्टर्न यूरोपियन और अदर कंट्रीज के पास सात सीट है और ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट के पास छह सीटें हैं। खास बात इसकी यह है कि जो ये सैंतालीस मेंबर है वो दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म अपने पास रख सकते हैं, मतलब वो तीन तीन साल के लिए दो बार चुने जा सकते हैं, लेकिन एक तीसरा टर्म उनका नहीं हो सकता। वहां पर उनको तीन साल का गैप लेना पड़ेगा और उसके बाद वो फिर से जो है इसका इलेक्शन लड़ सकते हैं। देखिए अगर बात करें इंडिया की तो इंडिया जो है दो हजार उन्नीस, बीस, इक्कीस के लिए इसका मेंबर था और अब इंडिया जो है इसका मेंबर है बाईस, तेईस और चौबीस के लिए। मतलब जो दो हज़ार पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस वाला जो टर्म आएगा उसके लिए जो इंडिया है वो चुनाव नहीं लड़ सकता क्योंकि दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म इंडिया के हो चुके हैं। उसके बाद जो चुनाव होंगे दो हज़ार अट्ठाईस में उसमें इंडिया फिर से पार्टिसिपेट कर सकता है इस काउंसिल का मेंबर बनने के लिए। बात करें प्रोसीजर एंड मैकेनिज्म की कि जो ह्यूमन राइट काउंसिल है वो काम कैसे करता है। देखिए सबसे पहले ये लोग करते हैं यूनिवर्सल पीरियोडिक रिव्यू। यहाँ पर होता क्या है कि जितने भी यूनाइटेड नेशन के मेंबर स्टेट हैं उनके अंदर ये ह्यूमन राइट की सिचुएशन को असेस करते हैं और उसकी एक रिपोर्ट बनाते हैं। उसके साथ ही दूसरा इनके पास एक एडवाइजरी कमेटी भी होती है, वो काउंसिल के थिंक टैंक की तरह काम करती है और एक्सपर्टीज और एडवाइस प्रोवाइड करती है जितने भी ह्यूमन राइट्स के इशू वर्ल्ड वाइड होते हैं इस काउंसिल को। बात करें कंप्लेन के प्रोसीजर की, देखिए कोई भी इंडिविजुअल और कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है यहाँ पर जो ह्यूमन राइट वायलेशन के केस हैं उसको यहाँ पर ला सकते हैं। तो यहाँ पर अगर क्वेश्चन आता है कि क्या कोई इंडिविजुअल यहाँ पर रिपोर्ट कर सकता है या नहीं कर सकता है, तो आपको ध्यान रखना है कि हाँ कोई इंडिविजुअल भी यहाँ पर जो है जो कंप्लेन है उसको ला सकता है इस काउंसिल के अंदर जिसमें ह्यूमन राइट वायलेशन की बात हो रही है। अब अगर बात करें इसकी कुछ स्पेशल प्रोसीजर की तो देखिए यहाँ पर एक स्पेशल रेप्रोचर है और ये जो रेप्रोचर है यही इस बार Russia के खिलाफ बनाया गया है।
हुआ क्या है कि रेजोल्यूशन लाया गया था कि Russia के अंदर, यूक्रेन में नहीं, Russia के अंदर ह्यूमन राइट वायलेशन जो है वो हो रहा है। तो इसी को लेकर जो है जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो एक रेजोल्यूशन लाई जो इस काउंसिल में पास हो गया। अब एक स्पेशल रेप्रोचर बनाया जाएगा जो मॉनिटर करेगा, एडवाइस करेगा और एग्जामिन करेगा कि ह्यूमन राइट की सिचुएशन एक्चुअली में Russia में है क्या। खास बात यह है कि ये पहली बार ऐसा हो रहा है जब एक पर्टिकुलर कंट्री और एक स्पेसिफिक कंट्री के लिए एक स्पेशल रेप्रोचर बनाया गया है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये फर्स्ट टाइम है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you. जय हिंद।